ओके, तो स्टूडेंट्स हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि इंपॉर्टेंट थ्योरम कौन कौन से हैं क्लास नाइन्थ के। क्लास टेंथ के मैं अपलोड कर चुका हूँ ऑलरेडी। जो बच्चे क्लास नाइन्थ में उनके मैसेजेस थे और कमेंट्स थे कि आप इंपॉर्टेंट थ्योरम नाइन्थ क्लास के भी अपलोड करें, तो हम लोग इंपॉर्टेंट थ्योरम देखेंगे नाइन्थ क्लास के। ठीक हो गया। थ्योरम स्टार्ट होते हैं चैप्टर नंबर टेन से, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कॉन्ग्रुएंट triangle से, राइट। तो आज ईद का फर्स्ट डे है, आप लोगों की छुट्टियां भी होंगी, लेकिन आप लोगों ने कोशिश करनी है कि इंजॉयमेंट के साथ साथ तैयारी भी रखें, बिल्कुल तैयारी को छोड़ें ना, क्योंकि एकदम आप लोग सब प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे। एनीवेज, पहला जो थ्योरम है वो टेन पॉइंट वन पॉइंट वन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपने प्रिपेयर करना है। प्रीवियस ईयर का पेपर जो था uh, उसमें भी ये आया हुआ था टेन पॉइंट वन पॉइंट वन, मतलब first theorem of chapter ten, right. ये थ्योरम आप लोगों ने अच्छे से प्रिपेयर करना है पूरा। If two angles of a triangle are congruent then ये भी इंपॉर्टेंट है, पहला theorem, then second theorem. Ten chapter और ट्वेल्थ चैप्टर के कोशिश करिएगा सारे कर लें, लेकिन मैं साथ साथ बताता जाता हूँ कौन कौन से आपने ज़्यादा फोकस करना है जिन पे। थ्योरम थ्री इतना इंपॉर्टेंट नहीं है और थ्योरम फोर भी। तो आपने कोशिश ये करनी है कि इसमें टेन पॉइंट जो पहला थ्योरम है वो और दूसरा थ्योरम आपने अच्छे से प्रिपेयर करना है, और तीसरा थ्योरम आप लोगों ने देख लेना एक दफ़ा, क्योंकि एक आध बार ये वाला आया है पेपर में, तो आप लोगों ने तीसरा थ्योरम भी देख लेना है। तो फर्स्ट थ्री theorems चैप्टर टेन के अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। इसके बाद आप आएंगे eleven chapter parallelograms and triangles. Parallelogram के दोनों थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है। Ten eleven point one point one first theorem, जिसमें ये तीनों पार्ट्स आपने प्रूव वन बाय वन करने हैं, लेकिन कोशिश ये करनी है कि आप ये टेक्निक सीख कर जाएं कि अगर सिर्फ तीन के बजाय दो पार्ट्स आ जाएं तो आपने उनको दो को कहाँ तक लिखना है, मतलब पूरा करने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ तक जैसे ये पार्ट वन का प्रूव है यहाँ तक बस, ठीक है, ये पार्ट टू का प्रूव है, ये पार्ट थ्री का प्रूव है, तो आपने ये पूरा थ्योरम तैयार करके जाना है। देन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, theorem number one and two most important eleven chapter के पैरेललोग्राम के कंप्लीट। बाकी थर्ड इतना नहीं है।
आ, ये फिफ्थ theorems इंपॉर्टेंट है इसका। इसके बाद इसके बाद है twelfth chapter line bisectors and angle bisectors. इसके कोशिश करिएगा कि सारे theorems करें। चैप्टर ट्वेल्थ का पहला theorems भी इंपॉर्टेंट है। uh, इसका कन्वर्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन पहला बहुत इंपॉर्टेंट है। Theorem three most important, theorem four important है। आपने थर्ड, फोर्थ एंड फर्स्ट अभी तक इसमें ये इंपॉर्टेंट आए हैं। Theorems सिक्स इंपॉर्टेंट है। ट्वेल्थ चैप्टर के बहुत इंपॉर्टेंट है, इनमें से एक लाजमी आता है। Chapter thirteen sides angle, sides and angles of a triangle, very important theorem, first one. Third है the sum of any two side greater than the third side, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके तीनों पार्ट जो प्रूव करने हैं। और फ्रॉम अ पॉइंट आउटसाइड, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, फोर्थ। इसके बाद आप लोग मूव करेंगे चैप्टर फोर्टीन पे, रेशो एंड प्रोपोर्शन। इस चैप्टर के theorems मैं इतने रिकमेंड नहीं करता, ये वाला uh, इसमें आप लोगों ने, लेकिन ये वाला theorems आप लोगों ने कर लेना है। ये एक, एक आध दफ़ा आया, लेकिन इतना ज़्यादा फोर्टीन के इंपॉर्टेंट नहीं है एज सच जितने ट्वेल्व और थर्टीन के थे। Pythagoras theorem fifteenth, Pythagoras theorem का पहला वेरी इंपॉर्टेंट फिफ्टींथ का फर्स्ट पार्ट, इसका कन्वर्स भी आपने, ये वाहिद theorems है जिसका कन्वर्स और फर्स्ट दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके दो ही theorems है, दोनों आपने करके जाने हैं। सिक्सटीन के theorems में आए तो इसका फर्स्ट theorems important है सिक्सटीन का, और कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, लेकिन सिक्सटीन के जो क्वेश्चन है एंड में दिए हुए ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इनके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से एक्सरसाइज के, लेकिन theorems इसका पहला ही इंपॉर्टेंट है, राइट। तो इतने आप theorems करके जाएंगे इंशाल्लाह तो ये बनते हैं टोटल आठ या दस बनते हैं, तो आप इनमें से जो theorems आएंगे बोर्ड के पेपर में वो आप अटैम्प्ट कर सकेंगे।